Hello, good evening.
Good evening sir.
जल्दी से आ जाइए, एक टॉपिक और कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं।
Good evening sir.
Good evening. थोड़ा इम्पोर्टेंट टॉपिक है, थोड़ा सा लंबा भी है, तो दो सिटिंग में हम इसको कंप्लीट करेंगे, ठीक है। और भी कोई लोग आना चाहते हैं जल्दी आ जाइए, और जो लोग नहीं आ रहे हैं वो अगली बार आएँगे, ठीक है। इसलिए बेहतर ये है कि इसी बार आ जाइए। CAIIB का एग्ज़ाम हो चुका है, अब आपको मन में कोई भी ऐसी बात नहीं रखनी है कि एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा। और आज हम कवर करेंगे JAIIB के मॉड्यूल सी का नेक्स्ट यूनिट, यूनिट नंबर 33 है, लेकिन बुक में सीरियल नंबर आगे पीछे हो सकते हैं, किसी के पास पुरानी बुक हो सकती है। और टॉपिक का जो नेम है data communications network and EFT system, data communications network and EFT system. तो कम्युनिकेशन नेटवर्क का 2 मार्क्स का क्वेश्चंस कभी-कभी आता है। And EFT system, electronic fund transfer, electronic fund transfer. तो ये दो चीज़ों से रिलेटेड ये टॉपिक है आपका। यूट्यूब में जितने भी लोग आए हैं सभी को वेलकम। सत्या, सिमरन, शशांक, जागृति, जोगिंदर, ठीक है, गुड। तो ये जो टॉपिक है बेसिकली, तो मैंने जैसे बताया कि डेटा कम्युनिकेशंस नेटवर्क, कौन-कौन से नेटवर्क होते हैं कम्युनिकेशंस के जिनसे डेटा जो है कम्युनिकेट होता है। तो इसके बारे में देखिए, सबसे पहले यहाँ अगर हम बात करें <clears throat> पुराने सिलेबस और नए सिलेबस में, तो ये जो चैप्टर है, ये जो टॉपिक है advent of information technology in banking, ये एक बहुत पुराना टॉपिक हो गया, तो इसको यहाँ पर हटा दिया गया है, ठीक है। और डेटा कम्युनिकेशन नेटवर्क में component of data communication network, modes of transmission, कैसे हमारा डेटा जाता है और कम्युनिकेशन नेटवर्क में कौन-कौन से कंपोनेंट की रिक्वायरमेंट होती है। Network scenario in India, major network, कौन-कौन से नेटवर्क हमारे इंडिया में काम कर रहे हैं। Emerging trend in communication network for banking, तो इनफाइनेट और internet. Evolution of EFT system, ठीक है। तो इसमें हम देखते हैं कि कहाँ तक हम आज कवर करेंगे और कहाँ हम नेक्स्ट उसमें करेंगे। और ये जो क्लास आपकी अर्ली ले रहे हैं हम 8 बजे से, जब ये नौ नाइन नाइन फिफ्टीन पे क्लास एंड होती है, उसके बाद आप अपना जो डिनर वगैरह कर लें, और सभी से रिक्वेस्ट है उसके बाद 2 घंटा ज़रूर बैठा करें। और, अ, सिक्स्थ से आपकी जो ए एफ बी की क्लास है मॉर्निंग में, वो भी चालू हो जाएँगे। तो हमारी तरफ से तो सभी कुछ हो रहा है, अ, देखना यह है कि आप अपनी तरफ से क्या करते हैं।
कब से चालू होगी सर मॉर्निंग वाली क्लास?
सिक्स्थ या सेवन से,
अच्छा।
सिक्स्थ या सेवन से सेकंड पेपर चालू हो जाएगा, तो वही सारे चैप्टर एक बार रिवाइज करवा देंगे। बाकी आपके ऊपर है आप कितनी मेहनत इसको करते हैं, ठीक है।
जी सर।
और हमारे मेहनत के बाद अगर आप मेहनत नहीं करें तो सब बेकार है, ठीक।
सही है सर।
चलो अब देखिए यहाँ पे introduction of MICA technology for speedy clearance of cheque. अब बेसिकली माइका टेक्नोलॉजी से क्या होता था, चेक की सॉर्टिंग, किसकी क्लियरिंग कहाँ जानी है, क्या ये यहाँ पर पेबल है या नहीं है, या आउट स्टेशन है, तो सॉर्टिंग हुई और वो मेट्रोपॉलिटन सिटीज में स्टार्ट की। On the communication front, banker and Swift, bank, BankNet and BankNet and Swift for transmission of messages. ये ध्यान रखना कि जो स्विफ्ट है क्या फैसिलिटी प्रोवाइड कराता है, आप आंसर कर सकते हो कि स्विफ्ट जो है क्या फैसिलिटी प्रोवाइड करता है?
मैसेज ट्रांसफर करता है।
Message transfer sir.
बैलेंस ट्रांसफर करता है,
Message message.
मैसेज
नहीं message bank to
बैलेंस बैलेंस ट्रांसफर करता है।
नहीं, बैलेंस नहीं ट्रांसफर करता, वो आपके इनक्रिप्टेड मैसेज को ट्रांसफर करता है उन स्विच सेंटर पे जिनके आप मेंबर होते हैं, उसके अकॉर्डिंग वो फंड ट्रांसफर करते हैं फिर, ठीक है।
bank message transfer करता है।
तो स्विफ्ट एक फैसिलिटी है जिससे फंड ट्रांसफर होते हैं, लेकिन स्विफ्ट क्या काम करता है देख लो, यहाँ पे लिखा for transmission of messages were commissioned in India in, तो वो इंडिया में जो भी बाहर से आपके ट्रांसमिशन होते हैं मैसेज, फिर बता रहा हूं कि मनी नहीं करता, मैसेज, उस मैसेज को ऑथेंटिकेट मानते हुए वो लोग एक्शन करते हैं, ठीक है। Payment system like electronic fund transfer system now renamed है, अब ईएफटी को ही अब नया नाम दे दिया NEFT, national electronic fund transfer. उसके बाद ईसीएस हो गया आपका, उसके बाद आरटीजीएस है, आईएमपीएस है, एन नेक है यहाँ पे, और यूनिफाइड पेमेंट इंडिया, ये सब चीज़ें नहीं आ गई, ठीक है। अब बुक में ये थोड़ा पुराना हटा दिया है यहाँ पे, ठीक है, ये जो वाइट से क्रॉस हो रखा है ये हटा दिया, उसको थोड़ा सा रीअरेंज करके दोबारा लिखा गया है, ठीक है। अच्छा, डेटा कम्युनिकेशन नेटवर्क आते हैं अब उस खास बात पर जो हमारे इस चैप्टर में है, ठीक है। तो क्या चीज है इसमें, तो data communication helps in drastically cutting cost and the time involved in transferring the data from a point of origin to the computer and information from the computer to the point of use, ठीक है। तो इंफॉर्मेशन का ट्रांसमिशन का काम कर रहा है। Brought about concept of distributed data communication network wherein computer systems with the aid of telecommunications link share resources at reduced cost. The data communication network have become an integral part of present day banking.
Data communication provided provides the connections to computers which may be located in geographically dispersed all over the world. ठीक है। अच्छा, एक चीज मैं और बता दूं कि जैसे मैं जितने भी टॉपिक पढ़ाता हूं, ये एक आईटी का टॉपिक है। आईटी का प्रैक्टिकल एक्सपोजर एक अलग चीज है और आईटी की थ्योरी को समझना और समझाना जो बेसिक टेक्नोलॉजी है। मैंने जो है 2002 में, 2002 में पीजीडीसीए किया हुआ है और आप बिलीव नहीं करेंगे, उस समय जब पीजीडीसीए किया जाता था, जो आजकल स्टूडेंट्स एमसीए कर रहे हैं, उस एमसीए से भी बहुत रेगुलर और कंसिस्टेंट स्टडी से किया जाता था। ठीक है, तो बहुत सारी चीजें मैंने उस समय की सीख रखी हैं, पढ़ करके सीख रखी हैं। ठीक है, तो आप लोग इन्वॉल्व रहिए क्लास में, बिलीव रखिए कि जो हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं वो उन एंगल से समझाएंगे जिससे आपको लॉन्गर रन में आपको याद रहे। ठीक है, कंपोनेंट ऑफ डेटा कम्युनिकेशन, अब बात आई थी कंपोनेंट कौन कौन से, तो कंपोनेंट की जैसी बात आती मीन्स उसमें कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट कह लीजिए या टेक्नोलॉजी के लिए वो कौन कौन सी चीजें यूज हो रही हैं। तो यहां पर बोलता है when the component operate together for sharing the sharing of resources, जितने भी रिसोर्सेज उनको शेयरिंग करते हुए टुगेदर काम करते हैं, they are set to to form a network. तो जितने भी कंपोनेंट यूज होते हैं उन कंपोनेंट को अगर एक साथ यूज करके इस पर्पज के लिए करेंगे, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, नेटवर्क। और इसके तीन बेसिक कंपोनेंट है। पहला क्या है, transmission devices and interface equipment. तो ट्रांसमिशन डिवाइसेस तो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में डेटा को ट्रांसमिट करती हैं। इंटरफेस इक्विपमेंट क्या होते हैं, जिस पॉइंट से डेटा जाता है उस डेटा और जो भी ह्यूमन मेड है या कोई मशीन्स है उससे जो इनपुट लिया जा रहा है उस मशीन पर, उस पॉइंट को बोलते हैं इंटरफेस, या उस एक्टिविटी को बोलते हैं इंटरफेस एक्टिविटी। ठीक है, जहां पर आप मशीन से डायरेक्ट कनेक्ट हो रहे हैं। ठीक है, the data is transmitted along the communications path between computer devices using electrical signal and bit sequences to represent numbers and character. तो वो बेसिकली इलेक्ट्रिकल सिग्नल हैं, बिट सीक्वेंसेस हैं और जो रिप्रेजेंट करती हैं वो नंबर को या करेक्टर को। If digital signal are to be transmitted over long distance then the signals are automated. ये देखना स्पेलिंग क्या लिखी हुई है इसकी, ये जिनके पास पुरानी बुक है उसमें नहीं होगा, नई बुक में है, क्योंकि अभी ये पॉइंट्स बने हैं इनको हम रीचेक नहीं कर पाए हैं। किसी के पास नई बुक है तो बताइए, बुक भी नहीं ले रखी किसी ने।
सारे आपके भरोसे ही हैं सर।
<laughs> हाँ, क्योंकि ये वर्ड थोड़ा सा मेरे को ऐसा लग रहा है, ये जो वर्ड तो बिल्कुल यही है बुक में लिखा हुआ है, इसको हम थोड़ा सा
Sir and the
attenuated,
and the attenuated sir.
Hmm, attenuated, attenuated का मतलब इसमें, आ, थोड़ा सा उसको हल्का करना बोला हुआ है, ठीक है। अटेन्यूएटेड का मतलब उसको थोड़ा सा लाइट कर देना, हल्का कर देना। तो यहाँ पे क्या है, then signals are attenuated means heavy signal को वो लोग डाइल्यूट करते हैं। जैसे हम लोग क्या होता है कि कभी कोई बड़ा पीडीएफ फाइल है तो उसको क्या करते हैं, कंप्रेस करते हैं ना, तो एक तरह से इसका मीनिंग है कंप्रेस करना। क्या करना, कंप्रेस करना। And the reliability of data is deteriorated. तो उसमें क्या होगा, वो सिग्नल्स उसको थोड़ा सा वीक करते हैं और क्या होता है, थोड़ा सा वो क्या हो जाते हैं, डिटोरेटेड, टूट सकते हैं, टूटते हैं, ठीक है। टू ओवरकम दिस प्रॉब्लम, अब ये प्रॉब्लम आई तो इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए उन्होंने कहा कि जो डिजिटल सिग्नल्स हैं are converted into analogue signal. जो लास्ट हमारी क्लास हुई थी उसमें हमने इसके बारे में बात की थी। तो digital signals converted to analogue signal for transmission over telephone line, ये मैंने कल एग्जांपल बताया था। This conversion between the digital and analogue form is no called as modem. और मॉडेम में पहला वर्ड क्या बताया था मैंने, मॉड्यूलेटर, और दूसरा क्या था, डीमॉड्यूलेटर, ठीक है, मॉडेम, ठीक है। तो मॉडेम हो गया। मॉडेम क्या करता है, conversion device installed in pairs, means receiver end पे भी सेंडिंग एंड पे भी, दोनों जगह लगती है, और ये दोनों जगह दोनों पॉइंट पे दो, दोनों ही काम करता है, ठीक है, क्योंकि जो सेंडर है उसको कभी डेटा रिसीव भी करना पड़ता है, ठीक है। And for analogue communication line, The modem at transmitting and modulate modulate the digital signals received locally from a computer और टर्मिनल इनटू एनालॉग सिग्नल, वो कन्वर्ट करता है उसके बाद भेजता है, ठीक है। The modem at receiving end वो क्या करता है, डीमॉड्यूलेट करता है। The incoming analog signal converting these back to the signal, the digital format. Modems come in two type, one which can be installed in the computer and those which are connected externally to the computer, ठीक है। तो यहाँ पर ये डिवाइसेस के नाम आ रहे हैं, तो एक, एक डिवाइस का नाम आया यहाँ पर मॉडेम, सबसे इंपॉर्टेंट डिवाइस, ठीक है। दूसरा है, आपने कंपोनेंट तो रख लिए, एक डिवाइस तो ले ली, लेकिन वो डिवाइस में सिग्नल जो जाएँगे एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस में, उसके लिए आपको मीडियम चाहिए। मीडियम क्या होता है, जिस पर डेटा ट्रेवल करता है, और डेटा ट्रेवल एयर में कर सकता है, डेटा ट्रेवल वायर में कर सकता है, डेटा ट्रेवल रेडियो फ्रीक्वेंसी से कर सकता है, डेटा ट्रेवल किसी, अ, उसमें ऑप्टिकल फाइबर में कर सकता है। तो कोई मीडियम है, तो मीडियम में जब बात करेंगे यहाँ पे तो इसमें बोलता है, तो एक तो बोला इसने टेरेस्ट्रियल केबल, सबसे पहले क्या बोला, terrestrial. There is a most commonly used wiring technique are the twisted pair. अब इसमें क्या है, अ, जो केबल्स हैं हमारे यहाँ पर, उन केबल्स में इसका हेडिंग दिया हुआ है टेरेस्ट्रियल केबल्स। तो उसमें जो है केबल्स हमारी किस किस तरह की होती हैं, ट्विस्टेड पेयर, जो आमतौर पर आपने बिजली की वायर देखी होगी इलेक्ट्रिसिटी की, इस तरह वाली सिंपल, तो उसमें जा सकता है ट्विस्टेड वाली में। उसमें क्या होता है, consist of two insulated copper wire, और दोनों क्या होते हैं आपस में ट्विस्टेड होते हैं, ठीक है। Widely use in place parallel of parallel wire to minimize the risk of cross talk, means एक से डेटा जाए और दूसरे से डेटा आए, तो क्रॉस टॉक नहीं होगी। Mixing and distortion of signal, these are useful for connecting terminals to computer to up to a distance of छोटी डिस्टेंस तक। इससे ज़्यादा डिस्टेंस तक अगर हम इसको यूज करेंगे तो डेटा का लॉस ज़्यादा हो जाता है, तो इसलिए इसको इतने ही डिस्टेंस तक यूज करा जाता है। और लो कॉस्ट होता है, इजी करना, these are the most popular cable currently in use, सबसे पहली बात हो गई। दूसरी बात कोएक्सियल, तो कोएक्सियल केबल क्या होती है कि जो आपका पुरानी वाली डिस्क की केबल अगर आपने देखी होगी तो इस तरह से होती है, वो सेंटर उसमें कॉपर का वायर होता है, उसके बाद में कुछ प्लास्टिक का पीस होता है, और उसके बाद में एक आयरन की जाली होती है, ठीक है, नेट, और उसके बाद प्लास्टिक का कोएक्सियल, यानी उसमें एक्सल एक एक पॉइंट है, ठीक है, जो इनर वाला पार्ट है उसको एक तरह से एक्सल या कोएक्सियल कह सकते हैं, ठीक है। The inner wire surrounded by the, जो मैंने आपको बताया वही चीज होती है, ठीक है। आगे देखिए, और ये इसकी जो है the cable can carry digital signal at very high rates of 500 megabytes per second. तो ये एक तरह से अच्छा वो है।
हमारे ज़माने में ये चीज़ स्टार्ट नहीं होती, क्या नहीं, ऑप्टिकल फाइबर स्टार्ट नहीं हुए थे। तो ऑप्टिकल फाइबर में, फाइबर में क्या बोलता है, has been technological breakthrough in communication technology, it support data of कितना, टू गीगाबाइट, टू गीगाबिट्स पर सेकंड तक ये ट्रेवल कर सकता है। और आपको पता है आजकल जो आपके घरों में आ, सिग्नल कनेक्शन लगते हैं जियो वगैरह के, वो कितने तक का आ, वो करते हैं, गारंटी करते हैं कि इतना मिलेगा आपको? बोलिए। अरे जियो फाइबर लगवाया?
नहीं लगा है सर।
लगाया सर।
हाँ, हर घर जियो fibre.
Two hundred M B per second मेरा वाला है सर।
ठीक है, हाँ बिल्कुल ठीक बोला आपने। अब इसमें जो है अलग अलग उनकी स्पीड है, थर्टी वाली, फिफ्टी वाली, हंड्रेड वाली, टू हंड्रेड वाली और इवन मोर देन दैट। तो ये तो टू गीगा तक बात कर रहा है, ठीक है, इसका मतलब बहुत कैपेसिटी होती है। Fibre optics provide high quality, low error rate transmission of signal, signals at very high speed. The fiber optic transmission are not affected by electromagnetic interference. वो वायर अगर 11,000 वोल्ट के इलेक्ट्रिसिटी वायर के बगल में भी चिपका दी जाए तो भी डेटा डिस्टॉर्ट नहीं होगा। मीन इलेक्ट्रिकल सिग्नल उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। The transfer of data is through a very thin glass और plastic fibre with a beam of light. अब उसमें करते क्या है, उस वायर के अंदर एक बहुत बारीक सा एक प्लास्टिक का वायर होता है या ग्लास का वायर होता है, तो उसको प्लास्टिक का फाइबर यूज करते हैं। तो एक तरफ से इसे टॉर्च डालोगे तो लाइट की स्पीड बहुत तेज होती है, तो उसी तरह उसमें डेटा ट्रेवल करता है। The light source is a laser beam driven by high speed high current driver. These days for security reason light emitting diode are used. ठीक है, अब आप बात आई तो पहली वाली बात जो इसने बोली थी, इसने सबसे फर्स्ट में केबल्स की बात करी इसने। अब सेकंड में क्या बात कर रहा है, ए वाला जो था, ये वाला ए वाला पॉइंट था कि केबल यूज कर रहे हैं। दूसरे में कहता केबल यूज नहीं कर रहे हैं, दूसरे में क्या यूज कर रहे हैं, माइक्रोवेव सिस्टम। दूसरे में क्या यूज कर रहे हैं, microwave. These use very high frequency radio signals use in telephone systems and television transmission. तो आपने देखा होगा जब कहीं से मैच चल रहा है तो मैक माइक्रोवेव से सैटेलाइट में जाता है, सैटेलाइट से फिर जगह जगह जाता है। The radio waves are modulated to carry information. Antenna are mounted on the towers to send the wave beam from one antenna to, तो जो एक हमारा एंटीना होता है वो डिफरेंट रिसीवर पर सिग्नल्स देता है, और जिनके छत में वो एंटीना लगा होता है वहां से रिसीवर हो जाता है, ठीक। Along the route the received data is amplified and tra-, retransmitted. The microwave signals may also be passed on the communication satellite. तो यहाँ पर ये माइक्रोवेव सिग्नल्स होते हैं और उनको कम्युनिकेशन सैटेलाइट में पास करते हैं। अब बात आई communication satellite, purely designed instruments होते हैं, are now becoming very popular for data communication between computer. तो आपको पता होगा कि एलन मस्क, एलन मस्क का नाम सुना है किसी ने? नहीं सुना? एलन मस्क जो आजकल लोगों को चांद पर भेज रहे हैं, टेस्ला उनकी गाड़ी है, तो वो चाह रहे हैं कि मैं दुनिया में इंटरनेट सैटेलाइट से दूं, ठीक है। The speed of satellite in orbit equals to the speed of rotation of earth. अब कैसे काम करता है? जो हमारी अर्थ है, अर्थ रोटेट करती है, सैटेलाइट आपका यहां रख दिया, अब पता लगा कि अर्थ तो घूम गई, सैटेलाइट वहीं रहा, तो उसकी भी स्पीड उतनी ही रखी जाती है, उससे इवन कुछ ज्यादा रखी जाती है। क्यों? क्योंकि इसकी रेडियस कम है और इसकी रेडियस ज्यादा है। तो वो इस तरह सिंक्रोनाइज की जाती है कि वो हमेशा आपके छत के ऊपर है तो वहीं रहेगा, मतलब इसका एंगल डिस्टर्ब नहीं होता। The satellite is stationary relative to the earth. Earth को लगता है वो बिल्कुल स्टेशनरी पोजीशन पे स्थिर है। The satellite is fitted with transmitters and receiving antenna called transponder. ठीक है, ट्रांसमीटर और रिसीविंग एंटीना, तो उसको ट्रांसपोंडर बोलते हैं। It is used to link two और more microwave transmitters receivers on earth. The main advantage of the satellite is that it is a single microwave relay station which can send signals to a wide geography. तो एक जगह से पूरे, मतलब अगर अर्थ में यहाँ पर है तो इतने एरिया में वो सिग्नल भेज सकता है, ठीक है। Application such as electronic mail, distributed system, internet are ideally implemented the use of satellite communication media. The broadcast is independent of the distance between the earth station. Distance से कोई मतलब यहाँ पर नहीं है। The network, the satellite medium are fastest and have no limitation of कहीं पर। आपने देखा होगा कि जो आपके वहाँ पर चाँद पर भी जा रहे हैं, वहाँ से भी सिग्नल आ रहे हैं, ठीक है। In India government agency like NIC and some private operator are offering the satellite based communication services. तो दो बातें आ गई, जरा देखेंगे क्या क्या चीजें आई हैं। पहली बात तो इनकी आई है जो आपका मॉडेम है, जो आपका डिवाइस है, ट्रांसमिशन डिवाइस या इंटरफेस इक्विपमेंट है। दूसरा है इनका केबल्स की बात आई, जिसके, जिसको हम सोर्स भी बोल रहे हैं, मीडियम भी बोल रहे हैं, मीडियम ऑफ ट्रांसमिशन। और थर्ड इसमें आ रहा पॉइंट ट्रांसमिशन प्रोसेसर, वो करते क्या है, कैसे वो जाता है एक जगह से दूसरे जगह से। आपका टू मार्क्स का क्वेश्चन इस डिस्कशन से आने वाला है जो अब मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। <clears throat> जियो स्टेशनरी सैटेलाइट और दूसरा होता है जियो सिंक्रोनिक। मिल गया, मैं याद करता था उसमें जी एस एल वी, ठीक है, जब इंडिया से जाते थे उस समय स्टार लिंक सैटेलाइट उनकी कंपनी का नाम है। चलो गुड, बहुत अच्छी लग, बात लगती है कि आप लोग इन्वॉल्व होते हैं। हमें भी लगता है कि कोई बात सुन तो रहा है, आखिर कभी-कभी तो लगता है कोई बात सुन ही नहीं रहा है। चलो, और कल हम एक क्लास ली थी, हमने लाइव ली थी जब CAIIB का रिजल्ट आया था, हमने CAIIB के उन बच्चों से बात की थी, किसी ने अटेंड करी थी?
थोड़ी की थी।
थोड़ी की थी। उसमें एक स्टूडेंट ने एक बात बोली थी कि सर जहाँ जहाँ आपने बोला था इसमें से एक क्वेश्चन आएगा, वहाँ वहाँ से क्वेश्चन था। मेरी बातों को गंभीरता से ले पा रहे हैं आप कि जहाँ जहाँ आपने बोला था कि यहाँ से एक क्वेश्चन आएगा, वहीं वहीं से क्वेश्चन आया था। तो इसलिए जब हम यहाँ बोलते हैं, जब हम यहाँ बोलते हैं तो यहाँ भी आप उसी बात को सुनिए, और जब एग्जाम हो जाएगा तो ऐसा ही आप फिर बोलिएगा, अगर आएगा तो, नहीं आएगा तो मत बोलना। दो क्वेश्चन यहाँ से, ट्रांसमिशन प्रोसेसर, ये न्यू ऐड किया हुआ है। Data communication involves transmitting data across transmission lines, often involves noise, noise और इलेक्ट्रिकल डिस्टॉर्शन।
परसों में मोटा मोटी बोल।
उसमें जो आसपास की नॉइस है, हमिंग है वो, और इलेक्ट्रिकल जो डिस्टॉर्शन होता है, ठीक है, उस, उसके साथ जो है ट्रांसमिट करता है। Data communication signals can be strengthened और repeated to improve signal quality. Means जैसे आपने यहाँ से आवाज लगाई, यहाँ से आवाज लगाई तो इतनी डिस्टेंस में जाके यहाँ से जा करके वो आवाज थोड़ा सा क्या हो गई, कम हो गई।
हम्म।
यहाँ पर फिर आपने माइक लगा दिया तो फिर वो आवाज तेज हो गई, इसको बोलते हैं रिपीटर, ठीक है। और शुरू से जब भेजी जाती है तो आवाज तो इतनी सी थी, लेकिन उसको भेजने के लिए इतना बड़ा किया, उसको बोलते हैं स्ट्रेंथन करना।
बलुआ तो ज्यादा सीमेंट नहीं देता है।
आपने सुना होगा माइक यूज करना, सुना आपने?
लगाओ
एम्पलीफाई करना उसको, एम्पलीफायर।
वाला भरता है। बलुआ से लेवलिंग कर देता है खाली हल्का सीमेंट दे करके और टाइल्सवा में
हाँ।
माइक ऑफ कर दीजिए, कौन है?
बलुआ वाला से ज्यादा बढ़िया।
धर्मेंद्र कुमार जी के घर में लोग नाराज लग रहे हैं। धर्मेंद्र कुमार जी अपना माइक म्यूट करिए। इन्होंने पता नहीं कौन सी सेटिंग कर रही कि हम यहाँ से म्यूट कर रहे हैं, हो ही नहीं रहा भाई। धर्मेंद्र कुमार जी क्लास सुन रहे हैं?
बहुत एक्सपर्ट लोग पढ़े हुए हैं सर।
अरे मैं तो कर रहा था उन्हें, अब किया उन्होंने, चलो कोई बात नहीं।
<laughs>
तो यहाँ पर बात हम कर रहे थे कि जो डेटा होता है उसको सबसे पहले स्ट्रेंथ करके सेंड करना, आगे जाके फिर वो डाउन हो जाता है, उसको रिपीट करना और रिपीट के साथ एम्पलीफाई करना, जैसे आपने यूज किया वर्ड एम्पलीफाई, टेक्निकली उसको एम्पलीफाई बोलते हैं, ठीक है। कैन इंक्रीज कम्युनिकेशन डिस्टेंस, तो उससे आप बहुत दूर तक अपनी आवाज को पहुँचा सकते हैं। Signal repeaters can provide isolations, can extend the communication transmit beyond the standard communication, जो उसकी स्टैंडर्ड डिस्टेंस है उससे भी ज्यादा वो ले जा सकते हैं, ठीक है। The purpose of communication process is to enhance data communication between two point. Communication processors can broadly category, कौन कौन से होते हैं? मैसेज स्विच, मल्टीप्लेक्सर और फ्रंट एंड, फ्रंट एंड प्रोसेसर्स। तो सबसे पहले मैसेज स्विचेस की बात करते हैं। It is used for storing and forwarding data. तो स्विच में स्टोर होता है और उसके बाद आगे आगे फॉरवर्ड करते हैं to a large number of terminal over a signal single communication channel. अब कम्युनिकेशन चैनल का मतलब एक तरीके से जा रहा है, यहाँ पे बहुत सारे डेटा आ गए, उसको डेटा को यहाँ पे स्टोर करना और फिर आगे धीरे धीरे करके भेजना जिसे जहाँ जाना है, ठीक है।
अब message switch received data from all the terminal आ रहा है, stores them in a queue and route them. Route का मतलब उसको रास्ता दिखाना, वन एट टाइम, एक समय में एक। The CPU during transmission it also distribute, sorry, to the CPU, it also distributes messages coming from the CPU to appropriate terminal using during reception. ठीक है, तो स्विच का काम समझ में आ गया आपको। जो मल्टी सोर्सेस से आपके मल्टी टर्मिनल से आपके पास जो डेटा आ रहा था उसको स्टोर करना और उसको आगे क्यू में आगे भेजना और रूट करना उसे जहाँ जाना है। तो पहला हमारा जो कम्युनिकेशन प्रोसेसर है उसका नाम क्या है, मैसेज स्विचेज। दूसरा है मल्टीप्लेक्सर। तो मल्टीप्लेक्सर हमने लास्ट लेसन में भी पढ़ा था। It is a device that enables more than one signal to be sent simultaneously over one physical channel. तो यहाँ पर ये बोल रहा है कि बहुत सारे सिग्नल्स को साथ-साथ एक फिजिकल चैनल से एक साथ भेज देना। एक फिजिकल चैनल है, अब आपके पास बहुत सारे हैं। ऊपर वाले का काम तो ये था कि one, one at a time था, ये वन एट ए टाइम है, वन वन जाएँगे, वन जाएगा, फिर उसके बाद दूसरा जाएगा। से इसमें क्या कर रहा है, वो सबको एक साथ एंट्री करा दिया उसने, अब सब जा रहे हैं। ठीक है, it combines input from two और more terminal, computer ports और other multiplexer and transmit the combined data stream over a single high speed channel. At the receiving end the high speed channel is demultiplex. अब यहाँ पहुँच गया, यहाँ फिर उसने उनको अलग-अलग कर दिया, आइदर बाय अनदर मल्टीप्लेक्सर और बाय सॉफ्टवेयर, चाहे सॉफ्टवेयर या एक और मल्टीप्लेक्सर उसको ब्रेक कर देगा और उसको आगे बढ़ाएगा जहाँ जाना है। ठीक है, front end processor, it is a dedicated communication system that intercepts and handles communication activities for the host computer. तो यहाँ ध्यान रखो, front end processor, it is a dedicated communication system that intercept, intercept करना उसको पकड़ लेना, समझ जाना, and handles communication activities for the host computer. It is used to offload communication tasks from the host computer, thus freeing it to devote its CPU to processing application program. ठीक है, तो फ्रंट एंड प्रोसेसर का काम ये हो गया। अब बात आती है, ये तीनों क्या थे, कम्युनिकेशन प्रोसेसर थे। ठीक है, तो ट्रांसमिशन प्रोसेसर में ये कम्युनिकेशन प्रोसेसर थे, message switch, multiplexer, front end processor.
अब बात आई कि ये तरीका, mode, mode of transmission, mode of transmission. तो अब हम बात करते हैं मोड्स ऑफ ट्रांसमिशन, ठीक है। तो मोड्स ऑफ ट्रांसमिशन में मैंने बताया था टू मार्क्स, टू मार्क्स में से शायद एक क्वेश्चन यहाँ से आएगा, एक क्वेश्चन यहाँ से आएगा, ठीक है। इसमें है सिंप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स और फुल डुप्लेक्स। ये चीज मैंने 2001 में लर्न करी थी, आज से 20 साल पहले। आपको आज भी याद करनी पड़ रही है, 20 साल बाद भी आपको यही समझना पड़ रहा है। क्यों? बेसिक टेक्नोलॉजी है, जो टेक्नोलॉजी के बेसिक्स हैं कम्युनिकेशंस में, उसमें ये है, इसको बोलते हैं मोड ऑफ ट्रांसमिशन, कि ट्रांसमिशन के तरीके कौन से होते हैं, किस तरीके से ट्रांसमिशन होता है। तो ट्रांसमिशन में सिंपल बात मैं पहले कर लेता हूं, मैं एग्जांपल दूंगा आपको। एक ब्रिज है, उसमें केवल वन वे जा सकते हैं, ठीक है। एक ब्रिज है, उसमें वन टाइम जा सकते हैं, वन टाइम आ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो पहला वाला केस है उसमें दो ब्रिज हैं, एक जाने के लिए एक आने के लिए, और इधर जो है एक ब्रिज है, उसी से आना जाना कर सकते हैं, और यहाँ पर लेकिन एट ए टाइम। और एक ब्रिज ऐसा है जिसमें एक ही समय पर जाने वाले लोग भी और एक ही समय पर आने वाले लोग भी, ठीक है। तो आप ऐसे समझ लीजिए, ये एग्जाम्पल किसका है,
Full duplex.
Full duplex means कोई आए कोई जाए एक ही समय पे, ठीक है। अच्छा, अब सिंप्लेक्स और हाफ डुप्लेक्स, सिंप्लेक्स ऑफ हाफ डुप्लेक्स, तो सिंप्लेक्स कौन सा होगा?
पहला वाला।
पहला वाला, या जाएँगे या आएँगे।
वाला।
हाफ डुप्लेक्स में क्या है, जाना आना तो होगा लेकिन एक टाइम पे एक ही होगा, जाना आना तो हो जाएगा, ठीक है। जैसे वन वे ट्रैफिक में होता है, वन वे ट्रैफिक में, वन वे ट्रैफिक इनमें से कौन सा एग्जांपल है जरा बताइए तो।
जैसे वॉकी टॉकी होता है ना सर, वो प्रेस करेंगे तो दूसरा का कट जाएगा।
सेकंड वाले ऑप्शन
सर बीच वाला है, हाफ डुप्लेक्स।
Second option sir.
Half duplex.
<laughs> क्या आप उसी में आना भी करते हैं? पुलिस वाले चालान नहीं काटते वन वे पे?
नहीं सर, वो सेकंड ऑप्शन में होता क्या है कि एक टाइम दिया रहता है, मॉर्निंग में आपको जाना है या शाम में उधर से आना है।
हम्म। नहीं, मैं तो चौबीस घंटे वाला वन वे बात कर रहा हूँ। चलो।
<laughs> अच्छा।
वो सिंगल सिंप्लेक्स हो जाएगा सर।
सिंप्लेक्स होगा वन वे वाला, ठीक है। और जो <clears throat> जो आप बता रहे हैं कि इतने बजे से इतने जाना है, इतने बजे से इतने बजे आना है, वो हाफ डुप्लेक्स है, ठीक है।
यस सर।
और कितने बजे भी आओ कितने बजे भी जाओ, आना जाना एक साथ हो, फुल फुल डुप्लेक्स है, ठीक है। तो ये जाना आना किसकी बात हो रही है? डेटा की।
डेटा की।
ठीक है। तो ऐसी, ऐसा आपका ट्रांसमिशन मीडियम मोड जिसमें आपको डेटा जाना आना परमिट कर रखा है तो वो आपका फुल डुप्लेक्स है। जिसमें एट ए टाइम जाना या एट ए टाइम आना कर रखा है वो हाफ डुप्लेक्स है। और जिसमें केवल एक चीज जाएगी और आएगी तो वो, तो इसमें से मुझे बताओ वायरलेस कौन सा है? पुलिस का वायरलेस
सिंप्लेक्स है सर।
नहीं सर, हाफ डुप्लेक्स।
नहीं, हाफ डुप्लेक्स। जो वॉकी टॉकी बोलते हैं उसे सर।
हाफ डुप्लेक्स।
हाँ, वॉकी टॉकी या जो अपना, ठीक है।
हाँ, हाफ डुप्लेक्स है।
अच्छा, टेलीफोन लाइन कौन सी है?
दोनों फुल डुप्लेक्स।
नहीं सर, हाफ डुप्लेक्स है।
हाफ डुप्लेक्स है वो।
हाफ डुप्लेक्स है।
हाफ डुप्लेक्स होगा टेलीफोन लाइन।
उसका, उसका रीजन बताता हूँ मैं। जब आप फोन हाथ में लगाते हैं ना कान में, तो क्या उल्टा फोन लगा के बात कर सकते हैं आप?
नहीं।
मीन्स उसमें जाने वाला लाइन अलग है। अब आप, आप कहेंगे साहब मैंने तो एक मोबाइल ही ले रखा है, लेकिन वो तो मोबाइल के अंदर कर रहा है ना काम, सेंडर और रिसीवर, ठीक है।
रिसीवर।
तो पुराने जमाने के फोन की बात करेंगे तो ये होता है, ठीक। तो सिंप्लेक्स अब पढ़ लेते हैं। मैंने कहा एक क्वेश्चन पक्का है आपका, पहले transmission mode defines the direction of signal flow, एक पॉइंट आ गया बिटवीन टू कनेक्टेड।
नहीं सर, ये जो पुराने जमाने के फोन लाइन की बात की है वो समझ में नहीं आया, थोड़ा दोबारा बताइए।
पुराने जमाने की फोन लाइन, पुराने जमाने, हाँ पुराने जमाने नहीं है,
जैसे बोले आप मोबाइल तो फुल डुप्लेक्स है ही है।
हाफ डुप्लेक्स की बात बोल रहे हैं।
नहीं है, हाफ डुप्लेक्स है। आपको दिखता है फुल डुप्लेक्स वो,
मोबाइल
हाफ डुप्लेक्स
आप आपको दिखता है वो फुल डुप्लेक्स, उसमें सिग्नल का अलग अलग फ्रीक्वेंसी होता है, अलग अलग सब कुछ होता है। वो वायरलेस है ना, आपको दिख थोड़ी रहा है।
दांत में देखोगे हुआ क्या होगा।
इधर से डेटा जाएगा पहले वहाँ रिसीव होगा फिर वहाँ से
ना, वह ऐसे
नहीं नहीं,
डेटा
थोड़ी है।
पहले वहाँ
इधर
नहीं नहीं सर।
रिसीव, सुनो,
आएगा फिर इधर रिसीव होगा।
यानी बोलने वाला और सुनने वाला अलग अलग है इस वजह से।
आप एक चीज से कंफ्यूज कर रहे हैं, सुनिए, आप एक चीज से कंफ्यूज कर रहे हैं, आपको लग रहा है कि आप उसमें एक ही समय बोलते हैं और एक ही समय
सुनते हैं।
सुनते हैं। आपको पता है उसमें दो डिवाइस होती हैं, एक आपकी बात सुनने वाला और एक आपकी बात बोलने वाला।
ज्यादा
छुट्टी लेके जाना पड़ेगा कब जाओगे?
अच्छा।
हाँ, वो दो अलग अलग है भाई, समझो बात को।
स्पीकर और माइक, स्पीकर और माइक हो
देखो तुम।
नहीं नहीं सर, डाटा ट्रांसमिशन के बारे में है।
जाते हैं।
अगर मोबाइल में हम बात कर रहे हैं
हाँ हाँ हाँ,
क्या?
तो उस तरफ से भी डाटा आ रहा है, इस तरफ से डाटा जा रहा है, तो ये फुल डुप्लेक्स है।
लेकिन लेकिन उसकी फ्रीक्वेंसी अलग अलग होती है, आप नहीं समझ पा रहे मेरी बात।
अच्छा,
हम्म, उनकी जो फ्रीक्वेंसी होती है।
सर एक सर एक फुल डुप्लेक्स का एग्जांपल दे दीजिए ना, समझ में आता।
एग्जाम्पल दीजिए, यहाँ पर एग्जाम्पल दीजिए।
चलो पहले मैं हाँ इसका सिंप्लेक्स का एग्जांपल देता हूँ, ठीक है।
सिंपलेक्स तो रेडियो हो गया सब कुछ, रेडियो भी हो सकता
नहीं
ये हो गया
है।
नहीं, अरे सुनो तो एक बात सुनो, आपने कहा कि आप यहाँ से बोलते हो हेलो,
टेलीविजन।
जी।
तो उससे आवाज नहीं आती है, ऐसा क्यों हो जाता है बताओ जरा।
उसकी माइक खराब हो जाती है सर।
नहीं नहीं, वो हार्डवेयर प्रॉब्लम नहीं बता रहा मैं। अरे इसलिए कि वो जो जिससे आप बोल रहे हो वो वाली लाइन ठीक है, जिससे वो बोल रहा है वो लाइन खराब हो
जी।
सुन रहा है।
रही है।
हम्म।
जी।
नहीं समझे अभी भी?
चलती हूँ यार मैं, यहाँ का मुझे पता नहीं है।
ठीक है, अच्छा दूसरा इसका आप बात करते हैं इसकी, ये जो फुल डुप्लेक्स के एग्जाम्पल की बात करते हैं, ठीक है। फुल डुप्लेक्स यहाँ देखना जरा, example are the
सुबह
देखो।
four wire,
चाबी तो मैं लेके आई हुई।
two wire नहीं, four wire full duplex modems used in telephone line.
Four
तो यहाँ पे उस डिवाइस का नाम क्या दिखा इसने, बोलो जरा। फोर वायर, एक स्पेशल टाइप का मॉडेम जिसमें कितने वायर हैं?
फोर वायर।
four wires.
तो आपके फोन में जो मॉडेम लगा हुआ है वो कौन सा लगा हुआ है?
दो, टू इयर्स का।
फोर, फोर वायर।
अच्छा।
मैं आपको ये क्लियर करना चाह रहा हूँ, आप जब इसमें फोन से बात कर रहे हैं ना, तो आपके फोन में कितने मॉडम यूज किए हुए हैं? कौन जो मॉडम है कितने वायर वाला है?
फोर वायर वाला।
फोर वायर वाला है, ठीक है। तो
मैं इस में नहीं कह सकता, आपका अपना डिसीजन है।
यहाँ मैं किसे दिखाऊं, मैं यहाँ किसी को जानती नहीं हूँ।
या मैं कौन सा जानता हूँ, तो तो पता करना पड़ेगा अगर यहाँ भी दिखाओ किसी को तो।
अरे
अकेले जाती हूँ। दांत की प्रॉब्लम है यार, दांत की प्रॉब्लम है।
ये तो कोई दांत की प्रॉब्लम है तो क्या कहूँगा मैं इसमें।
चलो बाद में बताएँगे, अभी नहीं बताते। <laughs> बिटवीन टू कनेक्टेड डिवाइसेस, ठीक है, the method of data transmission for communication purposes are classified as follows. The simplex transmission is capable transmitting data only
one direction.
one direction, चाहे वो आए या जाए, ठीक है। This type of transmissional is useful for analog signalling. तो एनालॉग सिग्नलिंग से बात है जो हमारे पुराने जमाने के क्या होते थे, फोन, जो पुराने जमाने के फोन होते थे उसको हम लोग बोले हैं क्या,
सिम्प्लेक्स।
सिम्प्लेक्स में, ठीक है।
नहीं सर, नहीं ये सर ये बात देखिए ना, कमर्शियल, कमर्शियल रेडियो ब्रॉडकास्ट इसका सिम, ये है जो हम सुन ही सकते हैं और यहाँ से कुछ भेज नहीं सकते।
हाँ, किसका
तो सिंप्लेक्स में commercial radio broadcast is a simplex type of लिखा है, देखिए।
नहीं, एक, एक मिनट रुकना जरा, एक मिनट रुक जाना जरा।
जी।
यहाँ पर कॉमर्शियल रेडियो ब्रॉडकास्ट में आपके पास वहाँ से सिग्नल सिर्फ आते आते हैं, आप इसलिए बोल रहे हैं ना, लेकिन मैंने यहाँ पे नीचे कितनी लाइन बना रखी है, दो लाइन, यानी एक ऐसा डिवाइस जिसमें दो लाइन हो, एक लाइन से डेटा जाता हो और एक लाइन से आता हो, या सिर्फ एक ही लाइन हो।
जी। जी।
तो कॉमर्शियल रेडियो ब्रॉडकास्ट में सिर्फ एक ही लाइन है, लेकिन ये जो एनालॉग सैंपलिंग वाली बात बता रहा हूँ, टाइप ऑफ ट्रांसमिशन, ये पुराने जमाने में जो फोन होते थे, वो जो घर के आगे खंभों में वायर होते थे, कितने वायर होते थे?
जी। दो।
दो वायर होते थे, ठीक है।
सर लेकिन जाने आने का दोनों का अगर हो जाएगा तो वो तो हाफ डुप्लेक्स हो जाएगा ना।
देख हाफ डुप्लेक्स हो जाएगा सर। अभी मैं, अभी मैं, मैं, मैं एक बार बताऊँ सर, एक बार एक मैं बताऊँ, जैसे हाफ डुप्लेक्स में आप बोले वाकी टॉकी, वाकी टॉकी में हम जब प्रेस करते हैं उस चीज को तो उस एक तरफ से काट देते हैं सिग्नल को, प्रेस करके बात करना पड़ता है उसमें, और जब प्रेस किए तो दूसरे तरफ से रिसीव का जो इसको हम बंद कर देते हैं और हम ही बोलते हैं कि ट्रांसमिशन हो सके।
नहीं नहीं, नो, हम्म, हम्म, हाँ, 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 हम्म,
फिर जब ट्रांसमिशन हो गया वो उनको भी प्रेस करना पड़ता है कि हमारे तरफ से ट्रांसमिशन को बंद करे, वो उनके तरफ से भेजे, तो एक, एक बार में एक ही तरफ।
हम्म, हम्म। चलो अब मैं आपकी बात क्लियर कर रहा हूँ, एक मिनट सुन लीजिएगा मेरी बात बस।
जी।
आप बंद क्यों कर रहे हैं?
जी।
अगर आपने डेटा यहाँ से हेलो बोला, सुनिएगा, हेलो बोला यहाँ से, अगर आप बंद नहीं करेंगे ना, उधर से वो भी हेलो बोलेगा और दोनों सिग्नल टकरा जाएँगे आपके।
मतलब जी। हम्म।
तो या तो सिग्नल उसी रास्ते से जाएगा या उसी रास्ते से आएगा।
जी।
एक बार जरा यहाँ देखिए,
आएगा। ये तो हाफ डुप्लेक्स हो गया ना।
हाफ, हाँ हाँ हाफ डुप्लेक्स बता रहा हूँ मैं, ये तो है
लेकिन आप टेलीफोन लाइन वाले बात कर रहे थे, वो
वही पुराने
नहीं,
सिंप्लेक्स बोल
पुराने जमाने वाला
सिंप्लेक्स
रहे हैं आप, वही तो।
जो होगा टेलीफोन वो हाफ डुप्लेक्स होगा सर।
सिंप्लेक्स सिंप्लेक्स क्या चीज,
जो दोनों तरफ से कर सकते हैं और एक ही बार कर सकते हैं तो हाफ डुप्लेक्स है।
अभी जो सर नीचे आपने एग्जांपल दिया है दो नंबर वाला, एक ही ब्रिज से जाएगा या आएगा, क्योंकि सिंप्लेक्स में सर तो जाएगा।
ये जो पहला बीच वाला जो एग्जांपल है वो हाफ डुप्लेक्स का एग्जांपल है,
जी जी।
लेकिन इसमें एक लाइन है, क्या लाइन है? Only one direction at a time,
जी।
ठीक है।
और सिंप्लेक्स में है sir data transmitting data in only one direction.
हाँ
हाँ।
हाँ
जैसे वही रेडियो ब्रॉडकास्टिंग वाला है, वो उधर से बोलेगा हम सुन सकते हैं, कुछ इधर से रिप्लाई नहीं कर सकते, ना ही वो सुन सकता है।
ठीक है,
पहले जमाने का पेजर होता था सर।
लेकिन आप जो हाफ ये बोल रहे हैं, जो पुराने जमाने के फोन लाइन।
अब मैं समझ गया, अब मैं समझ गया आपकी प्रॉब्लम कहाँ हो रही है, आप क्यों कंफ्यूज हो रहे हैं मैं समझ गया।
जी।
ये मैंने दो रास्ते बना दिए इसलिए कंफ्यूज हो रहे हैं आप, लेकिन मैं इसको एक रास्ता ये है और दूसरा रास्ता ये है, और दोनों रास्तों के यूज अलग-अलग हैं।
ना आप जैसे, हाँ।
मान लिया कि रेडियो ब्रॉडकास्टिंग है तो उसमें वायर ही एक है, उसमें वायर ही एक है, लेकिन जो टेलीफोन लाइन है उसमें वायर दो हैं, लेकिन दोनों वायर के पर्पज अलग-अलग फिक्स हैं।
एक है। जी।
आप ऐसा है ना, मैं इसमें बिल्कुल कंफ्यूजन में नहीं हूं, ठीक है। और अभी आप इसको एग्री करिए और बाद में डिस्कशन करिए, समझिए जो भी कुछ हो सकता।
नहीं नहीं, मैं एक बात बोलना चाहता हूँ सर, जैसे आप बोले पुराने जमाने के फोन में दोनों तरफ से बात कर सकते हैं ना, एक एक समय पे एक ही करेगा।
हाँ। नहीं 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 नहीं, बात तो दोनों सब कर सकते हैं, लेकिन जाने वाला सिग्नल अलग है, आने वाला सिग्नल अलग है।
और जी। अच्छा, ये थोड़ा कंफ्यूजिंग हो रहा है।
क्योंकि इस उसका रीजन समझिए, उसका रीजन समझिए। आपके पास दो बॉडी पार्ट हैं, एक माउथ और एक ईयर। माउथ से बोल रहे हैं तो वो वाले सिग्नल बोलने वाले से ही जाएँगे, और कान से सुन रहे हैं उससे सिर्फ सिग्नल आएगा। कभी आप टेलीफोन को, पुराने टेलीफोन को उल्टा करके नहीं बात कर सकते।
सर ये सिम्प्लेक्स है। तो सर ये सिम्प्लेक्स होगा क्या?
पुराना टेलीफोन बिल्कुल सिंप्लेक्स होगा,
जी।
पुराना टेलीफोन बिल्कुल सिंप्लेक्स होगा,
कंफ्यूजन है सर।
ओके सर।
अभी भी कंफ्यूजन।
ठीक है।
तो सर मोबाइल में भी तो ऐसा ही रहता है ना कि स्पीकर अलग रहता है और माइक।
चलो, मोबाइल में इनबिल्ट होता है। आप ये देखिए, मोबाइल में फोर वायर होते हैं,
जी। अच्छा।
फोर वायर, फोर वायर वाला फुल डुप्लेक्स मॉडम यूज होता है। लेकिन फोर वायर का मतलब क्या है, उसके रास्ते अलग-अलग हैं,
हम्म।
लेकिन वो मिक्स कर दिया गया, उन वायर्स को मिक्स कर दिया गया, तब वो परमिट करता है।
तो वो किसमें आएगा सर?
अब तो सर एक बार एक बात पक्का।
है?
मोबाइल किसमें आएगा सर?
अब तो एक बात पक, पक्का है अब तो।
आप ऐसे,
मोबाइल तो फुल डुप्लेक्स है।
मोबा
हाँ ऐसे कर लीजिए कि अगर हम उसके अंदर की, हाँ,
मोबाइल को उल्टा भी करेंगे तो सुनाई भी देगा और मतलब
नहीं नहीं नहीं, वो आप, वो कुछ आपका कॉन्सेप्ट है, वो तो साउंड से सुनाई, बिल्कुल ठीक बोला आपने, साउंड की वजह से सुनाई जाता है वो तो
वो तो साउंड ज्यादा होने की वजह से सुनाई देगा। बट सुनने की डिवाइस अलग, बोलने की डिवाइस उसमें भी अलग है अंदर से।
हाँ स्पीकर है ऊपर स्पीकर होते हैं नीचे मतलब।
अलग होती है। हाँ
माइक हो।
यहाँ डाटा ट्रांसमिशन की बात है, एक साथ अगर दोनों तरफ से डाटा ट्रांसमिशन हो सकता है तो फुल डुप्लेक्स है।
हाँ हाँ, बिल्कुल ठीक है।
बस सुनने ये की बात नहीं है।
ये तो मैंने एक एग्जांपल देने की कोशिश करी है आपको ना, ठीक है।
जी।
चलो आगे बढ़ो जरा। Modem on a line are a good example of half duplex. देखो मॉडम है, मॉडम किसका एग्जांपल है? हाफ डुप्लेक्स का। उसी उससे the transmitting ends wait for the response for receiving and before sending another message, walkie talkie इसका एग्जांपल है। फुल डुप्लेक्स में commonly called full duplex provides simultaneously two-way transmission. The transmission is faster because avoids delay and occurs at a half duplex circuit. Example are four wire full duplex modems used in telephone lines. अब ये टेलीफोन लाइंस का मतलब ये है कि जो आजकल हाई टेक्नोलॉजी में यूज हो रही हैं, ठीक, और ये टेलीफोन लाइन वो वाली नहीं है ट्रेडिशनल वाली। कौन सी ट्रेडिशनल वाली? वायर वाली। अच्छा चलो एक चीज और सुनो, ये जो ऑप्टिकल फाइबर होता है, कभी आपने वायर के अंदर देखा कितने वायर होते हैं उसके अंदर?
उसमें एक ही होता है सर, ऑप्टिकल फाइबर में।
एक ही होता ना, एक ही होता ना, एक ही।
यस सर।
अगर ओएफसी है तो वो एग्जाम्पल किसका है?
फुल डुप्लेक्स का। उसी रास्ते से सिग्नल भेजो, उसी रास्ते से सिग्नल रिसीव कर लो। ठीक, चलो अब इतनी डिबेट हो गई है, अब तो कोई भूलेगा ही नहीं शायद। ठीक है, <clears throat> नेटवर्क सिनेरियो इन इंडिया, तो यहाँ पर नेटवर्क सिनेरियो की बात आती है तो हम लोगों ने लास्ट चैप्टर में पढ़ा था कौन, संगराजन, रंगराजन कमेटी, सेकंड कमेटी। ठीक है, शुरू में तो उन्होंने कंप्यूटराइजेशन की बात करी, फिर उन्होंने कंप्यूटराइजेशन में और आगे चले गए। ठीक है, तो वहाँ पर जब आगे गए यहाँ पे, तो ये जो पॉइंट आ रहे हैं यहाँ पे, ये सब आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, क्या बोला, I N A S, inter bank national authorisation system. ठीक है, was the first component of Mastercard global telecommunication network, providing electronic authorization to replace earlier phone authorization technology. Interbank network for electronic transfer followed later, ये बाद में फिर नई टेक्नोलॉजी आने लगी। ठीक है, तो interbank transfer offering electronic settlement service to replace previous system with bank, तो अब जो है नया पे आ गए। फिर बात आई आई नेट, ये तो हो गया आपका interbank national automated authorisation system. अब I net department of telephone in 1991, और ये जो है फास्ट रिलायबल था, क्वाइट कॉस्ट इफेक्टिव था, और इसकी स्पीड क्या थी, it is a 0.25 data x into, मतलब इतने टाइम्स, एक्स का मतलब यहाँ पे इतने times data network, it is a x point two five, याद रखना अगर क्वेश्चन में आ जाए। Based on packet switched public data, packet switch का मतलब इसमें क्या डेटा पैकेट में पैक होकर के बंडल में होके वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर हो रहे हैं। तो ये जैसे P S P D technology with an error detection and correction techniques. P S P D technology from each one the sources is fragmented into packet. तो फ्रेगमेंटेड मतलब उनको पैकेट में वो कर लिया गया। These packets are first stored in packet switch, वहाँ पर स्विच में होते हैं। कॉल नोड्स, अब नोड्स क्या होता है, नोड्स की बात करें तो नोड वो पॉइंट है जहाँ पर डेटा जो है पैकेट स्विच में स्टोर होते हैं, which are noding nothing but computers then that बफर है। बफर का मतलब स्टोर करना, ठीक है, that buffer the packet. These packet switches also route the packet onto the appropriate physical link, उस पर जाता है। They also have built in logic to detect congestion और failure of link and to establish alternate routes for the packet. Packet switching allows dynamic routing of the calls <clears throat> and interconnection, computer terminal, etc. iNet allow <clears throat> both way connectivity to. अब ये iNet की जो कनेक्टिविटी की बात को बोल रहा है, remote area business message network, high speed VSAT network, gateway packet switching system of VSNL at Mumbai. तो आईनेट जो है उसमें बोथ वे कनेक्टिविटी होती है इन लोगों के लिए। Typically, typical application iNet is useful for following. कहाँ का होता है? Electronic mail, corporate communication, information retrieval, database service, remote login, credit card verification और इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर में जो आईनेट टेक्नोलॉजी है उसका यूज होता है, ठीक है। Inter, interbank network for electronic transfer, इसका नाम आईनेट है, और INS work combine into single, उसका नाम आ गया बैंक नेट। तो बैंक नेट में कौन कौन से पार्ट हैं? एक तो आईनेट है और दूसरा कौन सा है? आईएनएस। बैंक नेट की बात करते हैं। <clears throat> BankNet establishes 1997, one of the world largest global communication network. It operate by, कौन करता है इसे? Mastercard. Authorization for credit card transaction throughout the world. It link all Mastercard member and data processing center into single financial network, BankNet. Facilities payment across the world. It can handle millions of secure transaction each hour through data. तो आपने देखा होगा जो मास्टर कार्ड है, इसका मतलब उसकी सारी प्रोसेसिंग किससे हो रही है? मास्टर कार्ड की इस टेक्नोलॉजी, जिसका नाम क्या है बोलिए?
बैंक में।
बैंक नेट, ठीक है।
बैंक नहीं।
अब दूसरा आया एनआईसी नेट। तो एनआईसी जैसा नाम आया तुरंत किसका नाम आया? एनआईसी का नाम आते ही इंडिया का नाम हो गया नेशनल इंफॉर्मेटिक सेंटर। और government of India largest wide area, सबसे बड़ा नेटवर्क है। NIC provides ICT and e governance, ठीक है, इंफॉर्मेशन एंड कंप्यूटर टेक्नोलॉजी बोलते हैं। गवर्नमेंट फॉर लास्ट 4 डिकेड, ये सब कुछ है। Electronic delivery for service to the government, service to the government G to G, Business, government to business, citizen, government to citizen, G to E, government to employ. It has institution linkage with all the minister. सब जगह जो नेटवर्क चल रहा है वो किसका चल रहा है? एनआईसी नेट का नेटवर्क चल रहा है, ठीक है। Through it has mainly been set up to serve communication needs of the central state government. ठीक हो गया, चलो अब आई बात आगे। ये जो है इंडोनेट अब हट गया है, आरबीआई नेट अब हट गया है। अच्छा, आरबीआई नेट हटा नहीं, आरबीआई नेट में कुछ इंप्रूवमेंट इसमें जो बुक में कुछ चेंजेस आए हैं। क्या चेंजेस आए हैं? RBI net is a communication software allow the free format messaging to file transfer on existing BankNet infrastructure with help to the server install the four metro. Each RBI net user interact with the local server connected to the X.25 switch. The Unix server in turns communicate with the other using TCP/IP over the X.25 protocol. The software allow free format messaging without any restriction on the length of the message. तो अगर मैं बेसिकली बात करूँ, आरबीआई के जितने भी कम्युनिकेशंस होते हैं आपस में, वो कौन से किसके थ्रू होते हैं? आरबीआई नेट के थ्रू। और वो जो इसके पीछे टेक्नोलॉजी यूज करता है किसकी करता है, किसका इंफ्रास्ट्रक्चर यूज करता है? बोलिए।
बैंक नेट का।
बैंक नेट। ऐसे कैसे काम चलेगा, आप फटाफट आंसर नहीं देंगे तो, ठीक है। Enables file transfer, spreadsheet, database program, facilitate dial-up access and has security feature such as end-to-end encrypted audit trail वगैरह। RBI net also being used by the several department, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले बोला जितना भी आपका सीआरआर वगैरह से रिलेटेड डेटा वगैरह है वो सारे बैंकों का रीजनल ऑफिस से जो डिपार्टमेंट से डेटा आता है और furnishing of consolidate data by regional office, वो सब किससे होता है? इसी से होता है। Press relation division, daily news summary सब इससे होती है। Department of economic analysis and policy micro macro economic indicator on a weekly basis, ये भी सब इसी से यूज, ठीक है। चलिए अब बात आती है emerging trends in the communication, क्या क्या चीजें हैं। तो इसमें सबसे पहले आ गया जो आरबीआई का वीसेट नेटवर्क था उसको अब क्या नाम से जानते हैं? इनफाइनाइट, ठीक है। इन यानी इंडियन, फाइन यानी फाइनेंशियल, नेट सॉरी एफआई से फाइनेंशियल नेटवर्क, इन्फिनिट, ठीक है। तो इन्फिनिट क्या है? एक तो सर्राफ कमेटी की रिकमेंडेशन पर हुआ, आरबीआई ने अपना कंट्री वाइड एक सेटअप किया, ठीक है, और हैदराबाद में because of the poor quality of the uh, terrestrial communication lines. This network use was using satellite communication with a very small, अब वी सेट की कोई भी फुल फॉर्म आती है, वेरी स्मॉल अपर्चर टर्मिनल, ठीक है। ये जो ओल्ड लिखा हुआ ये कट गया है, अब ये न्यू येलो पैराग्राफ आया। This network has paved the way of new era of banking services through technological advent cutting across the geographical limitation of distance. Infinet is a closed user group MPLS network for banking and financial services. Closed group है, बाहर का बंदा इसमें एंट्री नहीं कर सकता। Some of the activities are structured finance, जैसे SFMS है, स्ट्रक्चरल फाइनेंशियल मैसेज सिस्टम, और सिस्टम फैसिलिटेटिंग RTGS, NEFT, इन दोनों के मैसेज किससे जाते हैं? इसके थ्रू, इनफाइनाइट के थ्रू जाते हैं, ठीक है। गवर्नमेंट पेमेंट एंड रिसीट्स वो भी इससे होते हैं। Now being manage by IFTAS, a wholly owned subsidiary. RBI ने एक IFTAS सर्विस बनाई है, वो अब इन सबको मैनेज करती है, सारी सर्विसेज को मैनेज करती है। इस बुक में जो ये काटा हुआ है हमने, ये पुराने हो गए थे इसलिए जो है इन चीज़ों को हटा दिया है। थोड़ा सा एक पिक्चर बनाया हुआ है यहाँ पर, क्या बनाया हुआ, फिगर्स वीसेट नेटवर्क टोपोलॉजी, ठीक है, for RBI hybrid system, TDM, DMA and DAM, उसके नेम है टेक्निकल। तो इसमें सैटेलाइट है आपका, ये सैटेलाइट है आपका, और सैटेलाइट ने एंटीना को सिग्नल दिया, एंटीना एंटीना, ठीक है। तो यहाँ पर वो बिल्कुल सिस्टम सब जगह लगा हुआ है। मॉडेम में आया, राउटर में आया, राउटर ने लैन को भेजा और सब तक पहुँचा। मॉडेम, मल्टी प्रोसेसर, लैन, ये सब, ये सब अपना जो है डिवाइसेस यूज हो रही है। आपकी ब्रांच कितने लोगों की ब्रांच है जो वीसेट से चल रही है?
सबकी।
मेरा मेरा
ऑप्शनल है सर, वीसेट भी है, ऑप्शनल है,
हम्म, लेकिन ऑप्शनल से ज्यादा शायद लीज लाइन से चल रही है, ऑप्शनल तो मतलब बेसिक
मेरा ओनली वी सेट से।
VSAT and RF, lease line and RF.
किससे चल रही है?
दोनों है, वीसेट भी है।
दोनों में।
दोनों है। किसी की ब्रांच सिर्फ वीसेट वाली है?
बेसिक हमारा वी सेट। हाँ हाँ है सर मेरा।
आपकी वीसेट वाली सिर्फ ना, ठीक है। तो उसकी फुल फॉर्म क्या है बताओ तो जरा।
Very small.
Very small aperture terminal.
Various
Very small aperture terminal.
अब
हाँ, ये कब याद, याद हुई आपको?
अभी ज- अभी जस्ट
नहीं सर, ये जब मैं पहले एग्जाम दे चुका हूँ ना एक बार, इसलिए उसमें ही पढ़ा।
पहले से भी याद होगी। हाँ, नहीं नहीं होगी।
हमें भी पता
हो गई, दिल पे मतलब ठीक है। चलो तो आ, इसके आगे फिर हम कल शुरू करेंगे, ठीक है। अगेन एक मेरी फिर रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग कैजुअल होंगे तो आपको दोबारा पढ़ना पड़ेगा अगले बार के बाद, ठीक है। सभी से रिक्वेस्ट है, कोशिश करिए। और मुझे लगता है कि ये जो एग्ज़ाम का जो शेड्यूल बना है, अगर एग्ज़ाम होते हैं और आप दे पाते हैं तो ये बेस्ट है, क्योंकि आप एक बार तैयारी में आ चुके थे, ठीक है। तो इसलिए कोई गुंजाइश मत छोड़िए, कोशिश करिए, ठीक है। बाकी हमने एक वीडियो बनाया था, देखा किसी ने? सात बजे एक वीडियो आया था, देखा किसी ने? नहीं देखा ना?
वाइट कर दीजिए।
क्यों, किसी ने नहीं देखा?
यूट्यूब पे आया हुआ है सर पर देखे नहीं है।
नहीं सर।
अरे मैंने उसमें कुछ कंसर्न उठाए थे आईबीपी आई आईबीएफ से रिलेटेड, तो सभी से रिक्वेस्ट है कि उसको आप लोग वो करिए ज़रा।
सर लिंक शेयर कर देंगे क्या?
लिंक शेयर मैं यहीं कर देता हूँ अभी, ठीक है, ग्रुप में भी कर देता हूँ। और उसके ज़रा सी देर में 1200 व्यू हो चुके हैं। कुछ कंसर्न है आप लोगों से रिलेटेड, तो आपसे रिक्वेस्ट है उसको यूज़ करिए, पढ़िए, सुनिए क्या बोला। पाँच सात मिनट का वीडियो, ज़्यादा बड़ा नहीं है, ठीक है। उसमें कंसर्न किए हैं कि आईआईबीएफ ने कहीं कुछ गलत तो नहीं किया। ये मैंने यूट्यूब में लिंक डाल दिया है और आपके व्हाट्सएप में डाल दूंगा अभी थोड़े, ठीक है। चलो, thank you YouTuber सब लोगों को, thank you. YouTube मैंने बंद कर दिया है।